लिम्रा न्यूस हम दिखाते हैं सच देश प्रदेश की सभी सची खबरों के लिए देखते रही है लिम्रा न्यूस में क्या चैनल के सच अजय करवार जा रही है को तो इन श्रैट्र इन zelf की सधेृइन का इस्के सब्सक्राइट, श्रीन ठीच का ःभिश निया हैं जो डेली केसे आते हैं ये बढ़के 15 दिन के अंदर 30 मार्च को 295 केस हो गए तो ये सडन जंप जो है ये थोड़ा सा पहले ही हमने इसको समझने की कोशिश की है कि ये क्यों बढ़ रहा है तो 30 मार्च को कल की डेट में 295 केस थे एक्टिव केसे अभी तक के हो गए है 932 और ट टोटल टेस्ट्स जो हमने कल किये थे वो थे 2363 वैसे अभी कोई चिंता की बात नहीं है 295 केस है लेकिन हम समय रहते जो भी स्टेप्स उठाने के जरूरत है वो उठा रहे हैं अभी तक टोटल तीन डेट्स हुई है उनमें दो डेट्स परसों हुई थी और एक डेट्स और चार-पांच दिन पहले हुई थी यह तीनों डेट्स वो हैं जिसमें साइड डिजीज को मॉर्बिडिटी जो है वो बहुत सीवियर थी तीनों केसे में तो ऐसा अनुमान है कि डेट्स को मॉर्बिडिटी की वज़े से हुई है और शायद करोना इंसीडेंटल था पर यह कह हो गई तो यह कहना कि वो करोना से डेट्थ हो गई यह थोड़ा शायद गलत होगा लेकिन यह फैक्ट है कि तीन केसे ऐसे डेट्थ हुई है जिनको करोना था इन तीन में से दो दिल्ली के बाहर के रहने वाले थे अभी इस वक्त जितने भी हमारे केसे पॉसिटिव आते है 100% cases की हम genome sequencing करा रहे हैं उसका हमारा मकसद यह है कि अगर कोई भी नया variant अगर निकल के आए तो हमारे को पहले से पता चल जाए कि कहीं कोई चिंता का विशे तो नहीं है तो 100% cases की genome sequencing करा रहे हैं इस वक्त जो सबसे predominant variant आ रहा है वो है XBB 1.16 लगब 48% cases में यह वाला variant है और जो बाकी भी हैं उनमें भी इसी variant के कुछ कुछ सब variants हैं इस variant की तीन qualities हैं यह वाइरल बहुत तेजी से हो रहा है बहुत तेजी से फैल रहा है लेकिन यह severe नहीं है बिलकुल यह ना तो इसमें कोई तेज symptoms हैं और ना ही इसमें ज्यादा hospitalization की जरूरत है और ना ही इसमें deaths की ज्यादा चिनता है तो severity इसकी कम है लेकिन evasion to immunization है कि अगर आपने वैक्सिन भी लगवा रखाया तो यह उसका उसकी परवा तो नहीं आ रहा तो मिड फेबररी तक जितने हम सीवेज के 7-8 जगे से पूरे दिल्ली में sample उठाते हैं सीवेज के और उनको test करते हैं पहले अगर Corona आता है तो पहले सीवेज में Corona detect होना चालो हो जाता है मिड फेबररी तक zero completely पूरे दिल्ली में negative था उसके बाद से धीरे धीरे positive कुछ-कुछ samples में आना चालो हुआ और पिछले पंदरा दिन में अभी सीवेज में positive इसके वो निकल के आ रहे हैं हमारी इसको लेके पूरी तयारी है वैसे तो कोई भी चिंता करने की जूट नहीं है बहुत कम अभी cases है और कोई severity भी नहीं है लेकिन तयारियों को देखते हुए हमारी 7986 beds हमारे अभी तयार हैं Corona के लिए इसमें oxygen वाले beds भी हैं इसमें ventilator beds भी हैं इसमें ICU भी हैं 7986 beds है जिसमें 66 beds के वल उक्यूपाइड है आठ 66 आठी PCR के test करने की हमारे पास सफिशन्ट क्षमता है लगबग 4000 tests हम सरकारी labs में करने के लिए हमारे पास क्षमता है और private labs में तो एक लाग से ज्यादा test per day करने के क्षमता है vaccine भी बहुत अच्छा performance अभी तक रहा national average से ज्यादा अच्छा रहा 18 plus की category में तो लगबग सबको vaccine लग चुकी है और 18 से निचली उसमें आए तो first dose सबको लग चुकी है second dose भी 85% के लगबग लोगों खुलक चुकी है हमें बस sufficient ambulance है sufficient oxygen available है sufficient oxygen storage की capacity है 26 March को हम लोगों ने 38 सरकारी दिली सरकार के hospitals की खुद बखुद एक mock drill की थी कि बाईचान सगर हो जाए तो और इसमें जितने माली जे कोई equipment काम नहीं कर रहा था oxygen वाली available है नहीं है vaccination सारी चीजों की एक से trial करके देखा था कि सारी चीजे काम कर रही है की नहीं कर रही है अब केंदर सरकार के देश आये हैं 10 और 11 April को एक बारी सारे सरकारी और private hospitals की mock drill की जाएगी इसके उपर दिली सरकार एक campaign चलाएगी अब एक मीडिया campaign चलाया जाएगा लोगों को करोना के बारे में जागरूख करने के लिए और एहतियात बरतने के लिए कि कोवीड appropriate behavior follow किया जाए एयरपोर्ट के उपर 2% के लगबग passengers को random testing की जा रही है और जितने भी दिली सरकार के hospitals हैं सबको बोल दिया गया है कि isolation wards कोरोना patients के लिए रखे हैं कहीं ऐसा नहीं कि किसी को बहुत serious मालिया ilbs में किसी को kidney transplant हुआ उसको कोरोना हो गया अब उसको कोरोना वाले hospital में नहीं दे जाएंगे हम वहीं पर आइसोलेशन बैड होगा तो वहीं पर उसको एक अलग वाड में कर देंगे तो उसका करोना का kidney का भी treatment होता रहेगा और उसका करोना तो हर अस्पिताल के अंदर एक isolation ward की तैयारी की गई है जितने सारी cases है acute respiratory disease वाले उनमें जैसे ही मरीज एंटर करता है hospital में उसको तुरंत mask दे दिया जाता है उनको 100% उनके tests किये जा रहे हैं और जितने influenza वाल लाइक symptoms वाले patients हैं उनको 5% उनके random test किये जा रहे हैं तो overall दिल्ली में लोगों को घबराने की जरूर्ट नहीं है सरकार पूरी तरह से नजर रखे हुए और सरकार पूरी तरह से किसी भी eventuality को face करने के लिए तैयार है किसका क्या स्विटेस अब ही मास्क की जरूरत हम जितने भी जिनको भी सारी patients हैं जो की influenza like symptoms है इस तरह की सांस की बिमारी हैं उनको हम सबको वो कहेंगे कि आप मास्क लगा के रखिये लेकिन अभी केंद्र सरकार की तरफ से कोई guideline नहीं है और जैसे-जैसे केंद्र सरकार guide करेगी हम उस पर steps लेंगे अगर ऐसी कोई जरूरत होगी तो हम समय समय पर करते रहेंगे We are recommending masks to those who have respiratory disease like SARI, EILI, etc. Airport पे 2% कर दी है जैसे-जैसे केंद्र सरकार हमें guide करेगी हम उसको पूरी तरसे follow करेंगे उसको आपको याद होगा कि disaster management से अलग कर दिया गया था COVID को So now this is not being monitored by DDMA और NDMA